हालो दोस्तों स्वागत है मेरे यूटुब चैनल डीजे एंड टेकनोलोजी में आज हम बात करने वाले हैं डेम्पिंग फेक्टर के बारे में डेम्पिंग फेक्टर क्या होता है यह कैसे वर्क करता है साथ के साथ कम ज्यादा जो भी है वो चीज़े आप इस वीडियो के अंदर समझ जाएंगे साथ के साथ ही मैं कुछ एंप्लिफायर भी आपको सजेस्ट कर दूआ इस वीडियो के एंड में हाले कि मैं उनका पूरा स्वाइफिकेशन नहीं दूआ आपको लेकिन आपको कुछ चान करी दे दूआ कि आपको एंप्लिफायर कौन सा पर्चेस करना चाहिए और नहीं करना चाहिए आगे डिटेरली वीडियो आपको मिल जाए कि जाय है जैसे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन पूरी मिल सके तो अब आखी दोस्तों शूरू करते हैं डेम्पिंग फैक्टर सभी का सवाल होता है सभी को ज़्यादे तर लोग को पता भी होगा कि damping factor क्या होता है किसे work करता है लेकिन क्या होता है ये अब आप समझिए देखिए damping factor क्या है आपके द्वारा जो signal release किया जाता है amplifier चे पहली बातों साधन बासा मैं समझा रहा हूँ लेकिन अगर मैं theoretical बासा में चल गया तो इस पर आप नहीं मानेंगे दो से तीन घंटे का वीडियो भी बन सकता है easy way में लेकिन अभी simply हम बासा में समझ लेता है इस चीज को ठीके दोस्तों तो सबसे पहली बात तो ये है कि damping factor के द्वारा जब हम कोई भी amplifier से signal को release करते है तो वो कितने second में या फिर मैं कहूँ कितने millisecond में वो महां तक पहुँच जाता है और इस speaker को work करा कर वापस आ भी जाता है मतलब कि आपने एक positive signal throw करा वो negative बन कर वापस आपके amplifier तक आ गया अब क्या काम करा इसने अगर आप लोग समझते होंगे तो समझ चुके होंगे हाला कि topic बोरियत भरा है लेकिन आपको नहीं समझ में आते हैं तो यहां से आप वीडियो छोड़े जा सकते हैं कोई issue वाली बात नहीं है लेकिन अगर आपको जानना है damping factor क्या है तो सुमिए देखिए जब भी क्या होता है कि हम कोई भी एक केबल लेते हैं हाला कि damping factor में केबल का कोई लेना देना नहीं है कि आपकी केबल 1 mm की है 2 mm की है, 2 mm की है, 2 mm की है लेकिन minimum में आप 2 mm या 2 mm का केबल यूज़ करें तो ज़्यादा बहतर मानता हूँ प्लस, अब damping factor वर्क क्या करता है देखिए, जब भी आप कोई भी signal रिलीज करते हैं तो पहले हम इसमें topic में बात करने वाले without damping factor amplifier की मतलब कि किसी amplifier में damping factor की facility आपके पास available है ही नहीं तो वो बात करने वाले हम यहाँ पर तो देखिए जब भी आप कोई भी signal को release करते हैं amplifier के तुरू, मतलब आपने कोई भी voice या कोई भी song जैसे आपने hello बोला या कोई गाना प्ले करती हैं वहाँ पर तो जब वो signal amplifier से release होकर speaker पर गया तो speaker में के अंदर एक धुनी तरंग पैदा हुई जिससे vibration हुआ परदा बहार आया ठीक है, अब परदा बहार तो आ गया है अब इसको अंदर भी जाना है लेकिन अगर ये अंदर नहीं गया और आपने इसी के साथ इस पर दूसरा signal भी छोड़ दिया तो ये परदा जब आपका माल लीजे, एक अंदर जयन example दे रहा हूँ आपको कि 30 Hz की frequencies पर work कर रहा था मतलब 30 Hz से work करना start कर रहा था, लेकिन अब जब इस पर दूसरा signal चला गया है मतलब पहला signal तो वापस गया ही नहीं लेकिन अब आपने दूसरा signal भी छोड़ दिया अब दूसरा signal जब इस पर चला गया तो वहाँ पर क्या हुआ जब दूसरा signal इस पर गया तो अब ये 30 की जगे 50 Hz पर work करने लग गया मतलब 50 Hz से start हो गया इसे करकर के 70, 80, 90, 100 तक जाएगा उसके बाद आपका amplifier नहीं, आपका speaker destroy हो सकता है साथ के साथ अब यहां क्या होता है दूसरा कारण ये भी होता है यहां पर आपका amplifier भी होता है वो केसे होता है, देखें मान लिए कि आपने जो signal release करा अब आपने जो signal release करा तो जब signal खतम होने के बाद कोई gap आया नहीं है speaker आपका vibrate continue कर रहा है मतलब आपका vibration जारी है speaker का, मतलब जो भी signal गया है जो भी audio गई है वो signal आपका खतम हो चुका है amplifier तो कोई signal नहीं जा रहा है लेगिन आपके amplifier में damping factor ना होने के कारण या फिर बिल्कुल भी ना होने के कारण की बात कर रहा है यहाँ पर होना नहीं होना बात की बात है पहले अभी यहाँ पर damping factor ही नहीं आपके पास अबेलेबन ठीक है तो ना होने के कारण आपके जो speaker है, उसका vibration continue up and down है, जैसे यह speaker है speaker का vibration जैसे यह परदा बाहर आ चुका है लेकिन अब यह अंदर तो जाई नहीं पा रहा है यह यहीं पर vibrate कर रहा है क्योंकि इसमें amplifier में damping factor नहीं था अब जब यहाँ पर यह vibration का दे रहा है तो vibration के द्वारा क्या होता है, देकि मान लीजे आपकी एक EMF या मैं कहूं कि Electro Motive force generate होता है या फिर मैं कहूं एक Electro Magnetic फिल्ड भी generate होता है, आपने जब भी देखा होगा कि हम जब भी कोई भी work करते हैं, या कोई भी चीछ देख लिजे आप चुम्बक और जब तामा आपस में मिलते हैं, आपने देखा होगा generator के अंदर भी जो फिल्ड होती है जब वो round करती है, तो चुम्बके सेत्र के अंदर ही round करती है, तो बिदली पेदा करती है वैसे ही यहाँ पर जब speaker vibrate कर रहा है, तो एक EMF मतलब Electro Motive Motive Force generate होता है वो आपको amplifier को वापस signal देता है, मतलब कि आपका अब यहाँ पर current जा रहा है, आपका negative signal नहीं जा रहा है, अब आपके amplifier में current जा रहा है, जिसके through आपका speaker को destroy हो ही सकता है लेकिन साथ के साथ आपके speaker को भी distillation level पर ले जा सकता है, और amplifier भी destroy हो सकता है यहाँ पर अब चलते हैं, बात करते हैं, हम यहाँ पर damping factor होने पर क्या होगा देखिए, जब भी आपने कोई भी signal release करा, ठीके माल लीजिए, आपने कोई amplifier से song play करा है, वो signal release करते आपने, अब वो signal release करने के बाद, वो signal positive में तो गया लेकिन negative में है, यह हमारी हर चीज में cycle चलती है normally positive में जाता है, negative में आता है यह पर negative से release होकर वापस आ रही है ठीके, अब जब damping factor आपके amplifier में है ठीके, वो कितना भी हो 200 हो, 300 हो 400 हो, 500 हो, 800 हो 1000 हो, 1500 हो, 3000 हो कितना भी हो, वो बात की बात है, मैं थोड़ा सा आगे बताऊंगा इस चीज को लेकिन अभी, आपके amplifier में अब damping factor आपके पास available है अब अगर आपके पास damping factor available है, तो क्या होगा, जो आपने signal release करा है, ठीके मतलब कि अब आपने जो signal release कर दिया, speaker पर गया अब damping factor यहां क्या work करेगा, यह समझे damping factor जब आपने उस signal को release करा है, तो damping factor एक negative force को जारी करता है, मतलब कि अपने अंदर लेता है, ठीके damping factor का काम यहां से start होता है, मतलब पहले तो उसने signal थो कर दिया, amplifier ने अपना काम कर दिया, अब जब वो release होगा, negative force से आपके speakers के through वापस आ रहा है यहां पर, तो क्या होगा कि आपके पास, जीतिनी भी speaker के अंदर से जो negative force आई, आप amplifier पर अगर आप माल लीजिए एक normal example देता हूँ, आपको मैंने एक 10 kg का पाटा, उपर 6 से फेका, ठीके मतलब कि उपर 6 से मैंने 10 kg का या 20 kg का या माल लीजिए 5 kg का पत्थर मैंने आपको उपर 6 से आपके पास फेका force के साथ, ठीके आपने पकड़ तो लिया लेकिन आपके हाथ में चोट आ गई, चोट आ गई यहाँ पर, अब चोट आने के बाद आपको क्या हुआ, खून भी आ रहा है दर्द भी हो रहा है, बहुत सारी चीजे है ठीक है, अब इस बात को लेकर हम दूसरी चीज कहता है कि मैंने वही पत्थर आपको किसी रस्टी से या मैं कहूँ किसी चीज से बान कर फेका, that is the damping factor, मतलब मैंने आपको उसको damping factor के थूद दिया मतलब की प्यार से, मतलब तरीके से दिया, जो एक working condition का तरीका होना चीए था, मापर damping factor का वैसे ही मैंने उस पत्थर को आपके हाथ में रस्टी से मान करें, कोई भी चीज से दे दिया तो वो क्या हुआ, आपके हाथ में कोई चोट नहीं आई, कोई खरोच नहीं आई कोई दर्द नहीं हुआ, आपने easy way से उस पत्थर को पकड़ लिया यही काम damping factor का होता है साधन भाशा में समझाया था, अब टेक्निकली भाशा में समझाता हूँ आपको जब भी कोई भी negative force हमारे amplifier पर आता है, तो उसे हम, जा फिर पहले बात सुनिया आप, कि जब भी आपने कोई signal थ्रो करा, तो इसको, हम time smearring कहते हैं, इसके साथ ही इसको rigging भी बोलते हैं, और इसको time management भी बोल सकते हैं, साथ के साथ ही कि कोई भी चीच का time manage कर रहा है आपका damping factor कोई काम नहीं कर रहा है आपके speaker पर जो positive force जा रहा है उसको negative के थ्रो आने तक वो time force को manage कर रहा है यहां पर ठीक है, अब काम क्या करा उसने, कि आपके जब negative force से जो volt आया, मतलब वहाँ से जो count throw कर वापस return आया है ठीक है, या फिर मैं कहूँ जो negative signal वापस आया है जो negative force damping factor ने अंदर generate किया था, वो महाँ पर आने के बाद, amplifier ने उसको बड़े प्यार से लिया और छोड़ दिया मतलब की तरीके से जैसे आपने देखा होगा कभी शोकर आपने देखा है, शोकर हम सभी गाड़ियों में सब जगे देखते हैं, लेकिन क्या होता है, शोकर दपता तो बहुत जल्दी है, लेकिन उठता बहुत दीर है, क्योंकि उसके अंदर spring लगी होती है, spring का काम यही होता है कि वो pull and out, pull out, pull in pull out, pull in, यही काम वो करता है यसे damping factor करता है, damping ने pull करा, उदर से out हुआ वापस amplifier को आया, लेकिन restoration होने से damping factor ने बचा लिया अब बात करते हैं, यहाँ पर अब इस topic में कि कम होने से क्या होगा और ज्यादा होने से क्या होगा फरक किसी से भी नहीं पड़ता है clearly बात है, अगर आप यह सोचते हैं कि damping factor, देखिए मैं अगर कहूँ कि 10 feet तक की cable में, या 15 feet तक की cable में damping factor का कोई working condition नहीं होता है, clearly बात तो यही है क्यों, क्योंकि इतनी सी range में नहीं होता है, हाँ, अगर इसी cable को आप 10 meter की range पर लेगे जाते हैं, तो वहाँ पर damping factor work करता है, ठीक है अब damping factor जब work करता है तो आपका 0.01 ohms 0.01 ohms यहाँ पर आपकी एक generation मतलब यह माल लेजिए कि 0.01 millisecond में वो आपके work कर रहा है एसे समझे आप लोग, ठीक है जब वो work कर रहा है वहाँ पर तो work करने की स्तिती में आने के लिए उसको कुछ time चीए होता है तो वो यही होता है अब अगर कम damping factor वाला amplifier है माल लेजिए आपके पास एक 250 या फिर 300 या 400 damping factor वाला amplifier है sufficient है, मैं कहता हूँ काफी अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इस से एक चीज और सा नहीं कि इस damping factor से आपके base effect पर कोई फरक नहीं पड़ता है आपके base केसा बज़ेगा speaker केसा बज़ेगा इस चीज पर कोई फरक नहीं पड़ता है खाली, सिर्फ यह इतना सा ते करता है कि आपके speaker के अंदर जो positive signal जा रहा है उसको negative तक आकर जो आपके speaker है वो वापस अंदर चला जाए उसको gap मिल जाए आपकी coil destroy नहीं हो, speaker destroy नहीं हो तो वो ज़्यादा बेतर है हाँ, एक चीज और समझ सकते हैं कि अगर damping factor हमारे पर highest है highest का मतलब समझ सकते है आपके 3000 damping तक अभी हमारे पास present time amplifier market के अंदर available है हर range में, ठीक है, हलागि इससे ज़्यादा भी है लेकिन present time Indian market के अंदर 3000 तक damping factor वाले amplifier available है, लेकिन वो काफी costly भी है damping जितना बढ़ता है, cost भी उटनी बढ़ती कारण क्या होता है, parts वो सरी चीज़े होती है, जो उसके अंदर internally changes करने पड़ते हैं, जिसके थूँ damping को बढ़ाया जाता है अब हम बात करते हैं, यहाँ पर कि हमारे पास minimum damping कितना होना अचीए देखिए, कम से कम आप 400 damping लेकर चलिए 400 damping आप अगर लेकर चलते है तो भी sufficient है, मैं कुछ नहीं कुँआ इसके बारे में, बिलकुल perfectly है ठीक है, इसके बाद अगर आप 1000 भी ले लेते हैं, 800 भी लेते हैं बहतर है, जितना high लेंगे वो उतना बहतर मानता हूँ मैं, लेकिन इस checker में कोई amplifier को आप अगर छोड़ देते हैं, जैसे मान लीजिए अभी beta 3 या NX audio, या फिर मैं CA20 sound standard के वारे में बात करता हूँ यहाँ पर, तो कुछ amplifier का जैसे भी beta 3 का ले लेते हैं हम तो 400 यी damping है, क्या करेंगे, और सर हमारे तो bass नहीं बज़े, अरे बज़ेगा सब कुछ बसता है, amplifier अगर बना है damping factor घड़ भी रहा है, क्योंकि costing कम हो रही है costing के साथ वोल्ट भी कम हो रहा है ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पर कि damping factor हमें कितना लेना है तो आपको damping factor कम से कम 400, highest 1000 तक 1500 सक जा सकते हैं आपको इतना working नहीं है, अला कि लेकिन live field में damping factor काफी माईने काम करता है ठीक है, अब आपने एक चीज़ देखी होगी कि damping factor के आगे आपने कभी देखा होगा एक arrow का निशान लगा रहता है हमेशा जिसको हम कहते हैं बढ़ते करम में या घटते करम में जिसको का जाता है ठीक है, मतलब जीदर बढ़ता है ठीक है, तो ohms के साथ damping भी measurement होता रहता है ठीक है, जैसे 8 ohms पर मान लीजिए, आपकी company ने damping दिया हुआ है 500, ठीक है अब आपने देखा होगा QSC जैसी कंपनिया crown जैसी कंपनियों की बात कर लेते हैं तो उन में 280-300 ही damping आता है 400 मान लीजिए, 500 भी आता है लेकि, मिनिमम यही है ज़्यादा था, जो QSC का RMX था 50-50, 40-50 2450 इन सब में ज़्यादा damping 280, 300, 400 यही देखने को मिला था ठीक है, अब जब हमें देखने को मिला था, आपने उसके आगे एक निशान नहीं देखा शायद तो वहाँ पर आपने clarity अगर आप उसकी जो टेक्निकली जो थियोरी है उसके अंदर याफिन मैं कहूँ टेक्निकली स्पेशिफिकेशन है उसका वो अगर आप पढ़ने जाएंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 8 ohms 8 ohms and damping factor is 500, 400 या 280 जो भी उसका होगा, एम्प का, जिस भी आप एम्प का खोलेंगे, तो उसके अंदर दिएगा ये 8 ohms पर उसका damping था अब इनमें auto adjustable होता है पता है आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि amplifier भी auto adjust आते है बहुत सार है, आपने ये तो देखा कि वहाँ पर 500 damping है, लेकिन बहुत से amplifier आपको automatic देखने को मिलते है अगर आप CA series पर जाते हैं या मैं कहूं, MT series पर जाते हैं MT series आपको soft starting देती है CA series भी आपको soft starting देती है लेकिन आपने हर column पड़ा होगा लेकिन आपने कभी एक column नहीं पड़ा कि उनके अंदर जो operate होता है वो automatic होता है, मतलब कि automatic shifting है उनके अंदर, कोई भी काम है अभी जितने भी बड़ी company वाले amplifier है जैसे हम एक छोटा सा amplifier है छोटा सा नहीं में कहूंगा कि इस दुनिया की शायद सबसे बड़ी company बोल सकते है हम lab group N को जिसका amplifier is something एक डेल लाक से तो start ही होता है एक डेल लाक के भी उपर से start होता है अलागि जो की 2-3,000 watt amplifier होता है लेकिन उसमें यसा क्या है? उसमें shifting है automatic working condition amplifier होता है इसे ही आपकी जितने भी QSC है, crown है इनमें automatic heat damping आपका change होता है ohms के साथ अगर आपका जो ohms वर्क कर रहा है उसी के साथ जिस भी तरह सा आप ohms को वर्क कर रहा है उसके साथ ही आपका damping भी adjust होता जाता है अब बात कर लेते हैं यहाँ पर हम ohms की आपने देखा होगा जब भी कि जब ohms की हम matching करते थे पहले कि जब जो amplifier आता थे आउ जाके उनमें पीछे लिखाता था 4 ohms, 8 ohms यह सब कुछ लिखा होगा हमें देखने को मिलता था अब देखने को मिलता थो था लेकिन कारण क्या था कि हम उस पर लगाते थे तो voltage बढ़ते थे या हम अमारे इसाब से लगा लेते थे ने ठीक है 500W का amplifier चारे speaker तो चला लेगा आज भी हम यही कर रहे हैं ठीक है लेकिन थोड़ा सा जबाना बदल गया जब power amplifier आया थो उन पर ohms नहीं थी उन पर आपको चार नोप मिलते थे या speakon का cutout मिलता था जिसके अंदर आपको speakon लगाना होता था लेकिन ohms matching आपको आपके हिसाब से करनी पड़ती थी ohms matching की बात हम आगे वाले आले वाले वीडियो के अंदर करेंगे इसमें छोटा का topic था इसलिए बता दिया है आपको यह ठीक है आप साथ के साथ ही जो मैंने शुरू में कहा था base amplifier के बारे में तो base के लिए हम सबसे पहले देखिए मैं आपको कुमा कि आप CA series पसंद कीजिए MT series पसंद कीजिए MT में आप 1601, 1201 ले सकते हैं हाला कि 1601 का damping factor आपको 1000 watt मेल जाता है यह bridge mode पे at 8 ohms 4200 watt निकालती है 4 ohms पे 5200 watt निकालती है bridge mode पे ठीक है ना parallel और stereo की बात नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ बें bridge mode की बात कर रहा हूँ stereo mode की बात करते हैं मगर तो stereo mode पर MT 1601, 1700 प्लस 1700 देती है 4 ohms पर 2250 प्लस 2250 देती है और 2 ohms पर 3000 प्लस 3000 देती है अब 3000 प्लस 3000 देती है आपके 47 kg इसका weight है class H का amplifier है for bass only bass के लिए आज amplifier की बात करने वाला है इसके लाव किसी और product के लिए यह नहीं है कि आप इस पर top लगा अगर बेट गए और चालू करती है यह गलत रहेगा इस पर bass use कीजिए ज्यादा आपको बहतर रहेगा अगर आप इस पर top यूज करते हैं तो मैं कहूँगा कि आपका top डिस्टर होने का बहुत ज्यादा chances होता है हाला कि यह top to start amplifier है इसमें आपको protection बहुत अच्छा देखने को मिलता है limiter switch working है बहुत सारी चीज़े है जो कि MT के अंदर काफी अच्छी बनाई गए और मैं कहूँआ कि NX audio के अंदर मेरा सबसे पसंदीदा amplifier ही MT series है क्योंकि सही कहूँ इसके RX series भी काफी बेतर है लेकिन कुछ कमियों की वज़े से मैं RX को पसंद नहीं करता हूँ की बात करते तो हम 1350 पर 1350 यह 8 ohms पर आपको देती है उसके बाद 4 ohms पर 1850 यह 850 देती है और 2 ohms पर 2525 वाट की आपको निकाल कर देता है ठीक है अब इसके बात करते हैं हम CA20 की CA20 को अगर हम लेकर चलते हैं यहाँ पर तो CA20 वर्ल्ड का सबसे best amplifier मना जाता है speaker उडाने के मामले में जिसने sound standard को समझ लिया हाला कि उसका speaker destroy नहीं होएगा लेकिन जिसने नहीं समझा उसका पक्का है कि speaker destroy होना 100% है और मैं कहूं हूँ कि जिसको भी आज तक sound standard समझ में नहीं आया आपको sound standard समझ में नहीं आ रही तो मैं यहाँ पर eye button में एक link दे दूँ हूँ जिसके अंदर आपको sensitive वाला मेरा एक video था वो मिल जाएगा उसके थूँ आप देख सकते हैं और वहाँ पर जाकर आप check out कर सकते हैं कि sensitivity का क्या होता है आपको sensitivity कैसे setup करनी है या फिर मैं कहूँ हूँ है कि उसी इट में आपको back amplifier की setting भी देखने को मिल जाएगी आप वहाँ जाकर check out कर सकते हैं मैंने उसमें बहुत अच्छी तरह समझाया हूँ है नहीं आता है तो आप comment section में बताईए मैं आपको वहाँ पर जवाब देनी कोशिश करूँ है ठीक है साथ के साथ हम बात कर लेते है CA20 की CA12 की और एक amplifier हो रहता है यहाँ पर QSC का RMX 5050A या 5050 जो old model था 5050A भी नया हाला है लाकि लेकिन दोनों एक ही है थोड़ा सा model में changes करा गया है हाला कि QSC ने यह amplifier बंद कर दिया था लेकिन इस amplifier के बाद ही QSC का नाम market के अंदर आया था तो आप बैतर है कि आप QSC की इस amplifier को करीजे अगर आपका budget है तो crown भी इस range में आता है लेकिन crown हमारी range से highest निकल जाता है बड़े sound वाले खरीज सकते है लेकिन medium जो range वाले हैं अभी हम उनकी बात कर रहे है बड़े sound वाले crown को अच्छी तरह जानते है 4002, 6002, XTI series है हाला कि crown में जब ही recommend करता हूँ आपको जब आप JBL का कोई product यूज करे PV का कोई यूज करे जो उसके लिए इंटेली बनाया गया हो या कहूँ कि particularly उस amplifier को जिसके लिए design किया गया है या company जैसे आपने कोई JBL का product खरीदा है और JBL ने आपको कहा कि आप इसको 6002 पर बजाईए आपको असली मज़ा आएगा तो मैं कहूँगा कि आप crown पर जाकर purchase कीजिए दूसरी बात कर लेते हैं CA20 की CA20 amplifier बहुत best है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप ले सकते हैं और issue भी नहीं है इस चीज का CA12 भी ले सकते हैं इस पर भी best boost कर सकते हैं लेकिन CA12 पर मैं आपको कहूँगा कि आप top भी running करा सकते हैं कोई issue नहीं है लेकिन CA20 पर आप top running मत करवाईएगा काफी दिक्कत हो सकते हैं और आपका speaker destroy हो सकता है तो दोस्तों ऐसे ही देखते रहिए और ऐसे ही प्यार देते रहिए मिलते हैं अगले next वीडियो के अंदर प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले जे हिन जे भारत